हेलो एन नमस्ते फ्रेंट्स आज मैं बनाने जा रही हूँ करेले की एक बहुत ही टेस्टी सबजी जिसे बच्चे भी बहुत चाव से खाएंगे तो आई होप आपको यह रेसिपी पसंद आएगी तो चलिए स्टार्प करते हैं आज की इस रेसिपी को सबसे पहले करेले लेंगे मैंने दो करेले लिया है और करेले बड़े है इसका स्किन मोटा है इसलिए मैं इसको हलका हलका पील कर दूँगी अगर पतले करेले हूँ छोटे करेले हूँ तो पील करने की जुरुत नहीं होती है पील करने के बाद इसको अच्छे से साफ करके मैं इसमें थोड़ा सा नमक लगा करके इसको अच्छी तरीके से रप करूंगी और नमक लगाने के बाद इसको कमसे कम 5-10 मिनिट मैं छोड़ दूँगी ताकि इसका जो थोड़ा कड़वा पन है न वो निकल जाए अब जादा देर के लिए भी रख सकते हैं बट मुझे लगता है कि सारा उसका करेले का एसेंस जो है वो नहीं निकलना चाहिए फिर इसको रफली चॉप कर देंगे तो मैंने प्याज दो मीडियम साइस के लिए थे और करेला था तो इसको रफली चॉप कर दिया मैंने कडाही रख दिया है मैंने इसमें लगभग तीन टेबल स्पून ऑयल डाला था कोई मतलब करेली की सबजी में थोड़ा सा ऑयल लगता है तब ही वो जादा टेस्टी बनती है तो अभी मैंने चारो तरफ तेल फैला लिया है तेल से जब स्मोट निकलने लग गया तब मैं इसमें आधी चमच जीरा डाली आदा चमच मैंने सौफ डाला इसके बाद सरसू के दाने डाले और थोड़ी से हीम भी डाला इसके बाद चॉप की हुए प्याज और मिर्ची डाल करके अच्छी तरीके से इसको मिक्स किया और थोड़े से सौफ हो जाए तब तक इसको पकाना है बहुत जलाना नहीं है और इसके बाद मैंने इसमें लगबग आधी टी स्पून नमक डाला ध्यान रहे है पहले हमने करेले में भी नमक लगा के छोड़ा तो नमक तो जाना है कि यह थोड़े सौफ सौफ सोफ से हो जाए है ट्रांसलूशन से इसको जलाना नहीं है तो देखिये प्याज का कलर कुछ इस तरीके से आना चाहिए अब इसमें मसाले करेंगे तो सबसे पहले मैंने हलदी पाउडर डाला है रेचिली पाउडर डाला बुदेग में मिक्स करेंगे और इसके बाद इसको कम से कम 20 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे तो बीच में मैंने एक बार चेक भी किया था इसको कि जल तो नहीं रहा है बट ये परफेक्ट कुक हो रहा है कोई प्रब्लम नहीं है तो अभी घड़ी में देखिया टाइम हो करीब 15 मिनट से पकने के लिए छोड़ रखा है तो लगबग लगबग अमारा कारेला पकने को आया है तो अब इस स्टेज पर क्या करेंगे कि लगबग मुट्टी परके मैंने लसन लिए कम से कम 15 से 20 होंगी और आधा चमच आमचुर पाउडर लिया है इसको अच्छी तरी करेंगे और देखिए पाच मिनट के लिए धक करके चोड़ेंगे और देखिए पाच मिनट के बाद इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे मिक्स करने के बाद इसको वापस से पाच मिनट के लिए धक करके चोड़ेंगे और देखिए पाच मिनट के बाद करेले का रंग कुछ इस तरीके से आया करेला पूरी तरीके से बन चुका है और बहुत ही टेस्टी बना था तो फ्रेंड्स आप इसका कलर देख सकते हैं नहीं लग रहा था बच्चे भी बहुत अराम से खा लिये थे ये तो इसको आप रोटी पराथे चावल दाल किसी भी चीज के साथ सर्फ कर सकते हैं इस लाइक नहीं रेसिपी प्लीज सब्सक्राइब तो माई चैनल और नोटिफिकेशन बेल को भी आउन कर दें सो देट मैं जो भी रेसिपी अप्लोड करती हूं वो सबसे पहले आपको मिले थांक यू सो मच फ्रेंट्स